हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? Advertisement चल रहे थे और हमने चार क्वेश्चन पढ़ लिए थे, तो आज पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। <clears throat> थोड़ा आज अलग फॉर्मेट में पढ़ते हैं, देखते हैं कैसा लगता है। क्वेश्चन है, you have an extra house, आपके पास एक अतिरिक्त घर है। You want to give it on rent, तुम इसे किराए पर देना चाहते हो। तुम्हारे पास एक एक्स्ट्रा हाउस है, उसे तुम किराए पर देना चाहते हो। ड्राफ्ट एन Advertisement, एक विज्ञापन तैयार करो, to be given in a local newspaper, क्षेत्रीय अखबार में देने के लिए, giving relevant details of the house, घर के सारे संबंधित डिटेल देते हुए। यानी आपको एक एक्स्ट्रा हाउस है आपके पास, आप इसे किराए पर देना चाहते हैं, आपको क्या लिखना है, Advertisement, और जो भी डिटेल्स हैं वो सारी डिटेल आपको देनी है। ठीक है, तो जब हम Advertisement लिखते हैं और यदि किराए पर देना चाह रहे हैं तो हम उसे लिखते हैं टू लेट हेडिंग में। उसमें हेडिंग होगी टू लेट, ध्यान रखना, टू थोड़ा सा स्पेस और लेट, ऐसे लिखेंगे टू लेट। ठीक है, इससे पहले हमने पढ़ा था ग्रूम वांटेड, ब्राइड वांटेड, और एक पढ़ा था ग्रूम वांटेड, ब्राइड वांटेड, तो मैट्रिमोनियल हो गए। उसके बाद में दो क्वेश्चन और पढ़े थे सेल और परचेज के। आज हम पढ़ रहे हैं टू लेट, यानी किराए पर देना चाह रहे हैं। तो देखो किस तरीके से होगा ये। हाँ तो स्टूडेंट्स, एक बात और है कि मैं देख रहा हूँ कि चार पांच विद्यार्थी रेगुलर अटेंड कर रहे हैं क्लास को, बाकी के अटेंड नहीं कर रहे। अब पता नहीं कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, क्योंकि लगातार कमेंट्स हैं जो चार पांच स्टूडेंट्स के ही आ रहे हैं। तो आज की क्लास में जो भी विद्यार्थी अटेंड करे इस क्लास को, वो सभी अपने नाम के साथ कमेंट करेगा, तो मुझे पता चले कौन-कौन विद्यार्थी पढ़ रहे हैं। कोई पढ़ ही नहीं रहा है तो फालतू में मेहनत करने की क्या ज़रूरत है, क्यों फालतू में मैं मेहनत करके बनाऊँ ये क्लास। और पढ़ रहे हैं स्टूडेंट ज़्यादा तो फिर रेगुलर क्लास चलती रहेंगी। तो आज जो भी विद्यार्थी इस क्लास को अटेंड करे, सभी विद्यार्थी अपने नाम के साथ कमेंट करना है। ठीक है, जो भी जैसी क्लास लगे, जो भी कोई और कोई समस्या हो तो उसके साथ भी कमेंट कर सकते हैं आप। तो पढ़ते हैं टू लेट, किराए पर देना चाह रहे हैं, किराए पर उपलब्ध, इसे हम लिख सकते हैं किराए पर उपलब्ध, ऐसे लिख सकते हैं, किराए पर उपलब्ध, किराए पर उपलब्ध है। ठीक है, देखो आगे, यदि हम किसी चीज को चाह रहे हैं, हमें चाहिए तो अवेलेबल वांटेड से स्टार्ट करेंगे। यदि हमारे पास पहले से उपलब्ध है और हम उसे देना चाह रहे हैं तो हम उसे अवेलेबल से, तो घर हमारे पास पहले से ही हम किराए पर देना चाह रहे हैं तो हम लिखेंगे अवेलेबल। क्या उपलब्ध है? ए न्यूली कंस्ट्रक्टेड हाउस, नया बना हुआ घर, या कह सकते हैं न्यूली बिल्ट हाउस कह सकते हैं इसमें। तो नया बना हुआ घर उपलब्ध है किसके लिए? फॉर रेंट, किराए के लिए उपलब्ध है। In the posh colony Mathur Nagar Jaipur. Posh colony Mathur Nagar Jaipur में एक नया बना हुआ घर किराए पर उपलब्ध है। अच्छा, उसमें है क्या क्या? वन हॉल, एक हॉल है, टू बिग बेडरूम्स हैं, दो बड़े बेडरूम्स हैं, फर्नीचर फिटेड, पूरा फर्नीचर फिट है उसमें, और एक क्या है, एक है सेपरेट मॉडर्न किचन। क्या है विद्यार्थियों? सेपरेट मॉडर्न किचन, अलग से आधुनिक रसोई घर है, किचन है। Two lats and baths, two let bath हैं, ये इसमें फैसिलिटी है। देखो क्या क्या फैसिलिटी है इसमें, ये दे रखा है। वन हॉल है, टू बिग बेडरूम्स हैं, फर्नीचर फिटेड है, सेपरेट मॉडर्न किचन है, टू लेट्स एंड बाथ्स है, इत्यादि हैं। और ये posh colony, posh colony Mathur Nagar Jaipur में स्थित है, किराए पर उपलब्ध है। अब किराया बता दें, रेंट क्या होगा? पाँच हजार रुपये पर मंथ, जी किराया आपने बता दिया। और कुछ बातें जो हमें बतानी, a small and decent family will be preferred. Prefer उन्हीं को, प्रमुखता उन्हीं को दी जाएगी जो स्मॉल और डिसेंट यानी अच्छे रहने वाले हैं, अच्छे फैमिली, उन्हीं को इस मकान में रहने की या किराए पर देने की प्रीफर किया जाएगा, उन्हीं को दिया जाएगा। कॉन्टैक्ट, आप संपर्क कर सकते हैं पी गुप्ता 204 रामनगर टोंक रोड जयपुर, यहाँ रहते हैं। ये जो माथुर नगर जयपुर में है ना, माथुर नगर जयपुर में, ये इनके पास एक्स्ट्रा हाउस है, ठीक है। ये रहते हैं 204 रामनगर टोंक रोड जयपुर में। और आप रिंग कर सकते हैं कितने नंबरों पर, रिंग टू ये नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर। तो किसी विद्यार्थी ने कमेंट करके पूछा था कि सर ये शुरू के नंबर हैं जैसे नाइन एट सेवन सिक्स और फिर X X X X X X, यानी टेन डिजिट में ऐसे पूरा कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप लिख दिया, आपने कितना नंबर लिखा, जैसे मान लो नीचे यहाँ नंबर लिखा nine eight seven six, four digit हो गए, five six seven eight nine ten, ऐसे नंबर हो गए। आप ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लिख दो, इसमें कहाँ दिक्कत आ रही है, nine eight seven six five four three two one zero, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ऐसे भी लिख सकते हैं, ये फॉर्मेट भी लिख सकते हैं, ठीक है ना।
तो इस तरीके से हम टू लेट के ऊपर, टू लेट का मतलब किराए पर उपलब्ध है। तो अवेलेबल है न्यूली कंस्ट्रक्टेड हाउस, एक नया बना हुआ घर उपलब्ध है फॉर रेंट किराए पर। इन कहाँ? पोस्ट कॉलोनी माथुर नगर जयपुर यहाँ है। एक हॉल है इसमें और टू बिग बेडरूम्स हैं, फर्नीचर फिटेड है, सेपरेट मॉडर्न किचन है, टू लेट्स एंड बाथ है। किराया पाँच हज़ार है। स्मॉल और डिसेंट फैमिली को ही प्रीफर किया जाएगा। और जो भी अगर लेना चाह रहा है तो पी गुप्ता 204 रामनगर टोंक रोड यहाँ संपर्क कर सकते हैं, या फिर नंबर दे रखे हैं मोबाइल नंबर, इन मोबाइल नंबर पर आप कांटेक्ट कर लें। ठीक है विद्यार्थियों, धन्यवाद। और हाँ, सभी कमेंट जरूर करना। ठीक है, ये अब आज हमने पढ़ा किराए पर उपलब्ध है। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे किराए पर चाहिए, यदि कोई किराए पर लेना चाह रहा है तो वो एडवर्टाइजमेंट किस प्रकार से निकालेगा। ठीक है, तो तब तक पढ़ते रहिए, नेक्स्ट क्लास लेकर आते हैं, तब तक इस क्लास को पढ़ते रहिए, इस चैप्टर को। ठीक है, धन्यवाद।